बिहार के मध्यपुरा में देर रात 16 प्रवासी मजदूर बस स्टैंड में भटकते हुए देखे ये मजदूर दानापुर से एक बस पर सवार होकर मध्यपुरा पहुँचे थे मजदूरों की माने तो बस में करीब 50 लोग सवार थे और वो 16 मजदूर इनके अलावा थे इन मजदूरों के आने की सूचना जिलाप्रशासन को भी नहीं थी जब मीडिया कर्मियों की नजर इन मजदूरों पर पढ़ी तो जिलाप्रशासन की पहल पर इनहीं बी एन मंडल स्टेडियम ले जाया गया जहां इनके रहने और खाने की व्यवस्ता की गई मजदूरों के इस जथे में 12 लोग मत्रा से पैदल दानापूर पहुचे थे जबकि 4 लोग मैंगलोर से ट्रेन से दानापूर आये थे मैंगलोर से आने वाले मजदूरों ने बताया कि उन से मैंगलोर में 910 रुपे के रेल टिकेट के बदले एक हजार पचास रुपे लिए गया तभी उनको ट्रेम पर चड़ने दिया गया पंजाब में फाजिलका के सिवल सर्जन डॉक्टर हर्चन सिंग ने श्री हुजूर सहाब से कुल इक्यासी शद्धालों वापस बाचीत करते हुए कहा कि इन 81 शद्धालों में से 21 लोगों की पहले रिपोर्ट आई थी जिन में से 4 शद्धालों पॉजिटिव पाए गये थे अब बाकी 60 लोगों की रिपोर्ट आई है जिन में 30 शद्धालों पॉजिटिव पाए गये हैं और 30 नेगिटिव हैं जिलिभर में आप कुल पॉजिटिव मरीजों की संख्या 34 हो चुकी है जिनको फाजल का के गाउं रामसरा और अपर के एक प्राइबट आई है अब इन सभी को बाकी अस्पताल में शिर्ध की जाएगा इसल जे इतनकल करने होगे और ब्लॉग देहेंगे नि ते रहना विच्छों फाजल का ब्लॉग देहेंगे नौ अब आदेगे साथ एक कोई रासा पांदा अड्रेस जाएगा शायदे मिस्प्रेंट वागा है वह सी कन्फर्म कर रहे हैं पेज जिया बंदा उसन दस तेंद इसलेशन सेंटर जड़ा है का साथ को जिलालावाद है का थे बाबा प्री उनिवर्स्टी दी सीनियर डॉक्टर ने डॉक्टर बाबा उनना दी वह देख रेक देविच वरक कर रहे है लोगडाउन के बीच खुल रही शराब की दुकानों के सामने लगी लंबी-लंबी कता इस थाबित कर रहे हैं कि प्यास बुझाने के लिए सिर्फ पानी ही काफी नहीं है लगबक 40 दिन के बाद खुलने वाली मदिरा की इन दुकानों पर मदिरा खरीदने वाले अंग्रेजी मीडियम स्कूल के बच्चों की तरह बेहत अनुशासन दिखे और सोशल डिस्टेंस बनाए हुए दिखे अव ऐसे में देखना ये दिल्चस्प होगा कि क्या ये अनुशासन और लॉकडाउन नियमों का पालन तब भी जारी रहगा जब बोतल में बंद मदिरा का घूट इन मदिरा प्रेमियों के गले से उतर जाएगा आपको बता दें यूपी के रामपुर में वाइन शॉप पर पहुंचे बिजनिसमैन गुलशन अरोडा ने बताया कि शासन और प्रशासन के आदेश के बाद शराब की दुकाने खुली हैं जिसके बाद खरीदारों की भीड भी लगी जहां बहुत अनुशासन के साथ योग कर रहे हैं बहुत ही अच्छे डंग के साथ और शराफ रीद रहे हैं और तो कहीं ना कहीं जैसे की कोरोना वर्यस काम कर रहे हैं कुरों से लड़ने के लिए तो लगता है ये रविन्यू का जो पैसे जाएगा वो भी एक तरीके से यूद्धा कितने काम करेंगे हैं करने के लिए शराफ पान जुटका की खास चीज़े हैं इनकी विक्री इंपर रोग हडाने के बाद सरकार ने बहुत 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 है इसका हमारी आर्थ मेवस्ते को भी फाइदा होगा बज़ए हैं क्योंकि 40 दिन तो लोगों ने वैसे इंतियार कर रहा है तो बज़ए यह है कि सरकार को रेविनी की कमी है तो भी आप लेने आये हैं जी गवर्मेंट बना एक साल बंद करते ही नहीं है कोई दिक्कत नहीं है जो कंटेन्मेंट एरिया है हमारी ठंडा की सभी दुखाने बादली सही और ज्वाला नगर की सभी दुखाने यह बंद रहेंगी तो बंद रहेंगी यह नहीं हैं उनकी दुखानों को 10 वज़े से लेके सुगा 10 वज़े से साम 7 वज़े तक खूलने के निर्देश दिये ग यूपी के सहरनपुर में बढ़ गाओं के नूना बड़ी गाओं में दो दोस्तों में आपसी विवाद को लेकर चाकू चल गए इस घटा में 22 वर्षिय एहसान की अस्पताल ले जाते समय मौत हो गई यूवक की हत्याकारों पडोसी यूवक गुरा पर लगाये गया है वहीं सुषना पर पहुँची पुलिस ने शव को कजे में लेकर पोस्मॉटम के लिए भिजवा दिया है और आगे की जांच शुरू कर दी है थाना चित बढ़ गाओं ग्राम नूना बड़ी में एहसान और भूरा नाम के दो वेक्तियों में आपस में कहा सुनी हुई इसी बीच भूरा के दोरा और उसके साथियों के दोरा एहसान को चाकू मार दिया गया है इलाज के दोरान एहसान के मृत्व हो गई है ये फ़यार दर्श कर लिया गया है विधी करवाई की जा रही है यूपि के सहारनपुर में नागल के पंडोली गाउं में पुलिस और बदमाशों के बीच मुटभेड हो गई इस मुटभेड के दोरान पुलिस ने तीन बदमाशों को गरफतार भी किया है बता दे कि नागल पुलिस ने गोकशी के सूशना पर ये चापे मारी की थी कि पुलिस ने कॉम्बिंग कर फरार दोनों बदमाशों को भी गरफतार कर लिया है इनारोपियों के कबजे से अवैत तमंचा कार्तूस चुरी साइथ जिन्दा गौवंश भी बरामद हुआ है ग्राम नागल के जंगल में अवैध गोवन्स की कटान की तयारी की जा रही है इस सूचना पर अपने टीम के साथ कॉम्बिंग करते हुए खेतों की तरफ गये उनके दोरह जोब ये देखा गया कि अवैध रूप से कटान की तयारी की जा रही है इस पर उन्होंने ललका रहा उसमें तीन बदमास थे एक बदमास के द्वारा पुलिस पारटी पर फायर किया गया कर्फियो और लॉक्डाउन के चलते लोगों को आ रही दिक्कत और परिशानियों को लेकर पंजाब के लुध्याना में अकाली दल के वपत की और से लुध्याना के डी सी से मुलाकात की गई इस दोरान अकाली दल ने मौझूदा कैप्टन सरकार पर कई तरह के गंभीर आरोप लगाए जिसमें अकाली दल विपक्ष नेता शरंजीत सिंग धिल्लो ने कहा कि जो नीले कार्ड धारक लोग हैं उनके भी कार्ड रिजेक्ट कर दिये गए हैं जोकि इन लोगों के साथ इस दोरान उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि अकाली दल के वरकरों के साथ भी मौझूदा कैप्टन सरकार धोका कर रही है ऐसे समय में लोगों का साथ देने के बजाए वो लोगों के साथ ताना शाही जैसा रवया अपना रहे हैं जिसको कोई भी बरदाश नहीं करेगा इसी मामले को लेकर वो लुध्याना के DC प्रदीप अगरवाल से मिले थे जिसमें उन्होंने अपनी विशेश मांगो को लेकर उन्हें अवगत कराया साथ ही मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंग को भी इस मामले पर गौर करने के लिए कहा है यूपी के जहांसी में अग्यात लोगों द्वारा चुडिया मार बंदूग से फारिंग कर राश्री पक्षी मौर की हप्तिया कर दी गई मामले की सूचना मिलते ही वनवेभा की टीम मौके पर पहुंची और मौर के शव को पोस्मॉटम के लिए भेज दिया इस मामले में अग्यात लोगों के खिलाफ पुलिस में प्राथमी की दर्ज कर जान शुरू कर दी गई बतादे की पूरा मामला जहांसी में बड़ा गाउं के ग्राम बावल टांडा का है सम्मंदित के खिलाफ अग्यात लोगों के खिलाफ नाम पता मालूम नहीं चल पाया उन्हें के खिलाफ पुलिस में की दर्ज कराई जा रही है और आगे की जो भी का रवाई होगी आवगत कराई जाएगा यूपिक लखीमपुर में एक तरफ जहां नगरपालिका वार्डों की सड़कें खस्ता हाल हैं तो वही दूसी तरफ नगरपालिका प्रश्रासन अच्छी हालत में बनी सड़के उखार कर नई सड़के बनाने में जुटा हुआ है पूरा मामला लखीमपुर सदर नगरपालिका का है जहां मौजूदा समय में मुख्यमार्ग में कुछ साल पहले सडक चोड़ी करण को लगाई गए इंटरलोकिंग उखार कर सडक निर्मान कराने का काम किया जा रहा है सडक निर्मान को लेकर स्थानिय दुकानदारों में गुस्सा है कि पूरी सडक सही होने के बावजूद भी बार बार उसी सडक को तोड़कर बनाया जाना शासन के धनकाद रुप्योग है पालिका प्रिशासन को सबसे पहले उन सडकों पर ध्यान देना चाहिए जो चलने लाइक नहीं बची है मामले में नगर पालिका के अधिशासी अधिकारी की माने तो जिला अधिकारी के आदेश के बाद पूरी सड़क को हॉट मिक्स बनाया जाना है जिसको लेकर निर्मान कारे कराय जा रहा है सड़क अभी तो नहीं बनने जरूती जहां की रोड खराब है वहाँ पर इसकी जादा जरूरत है मेरे साथ अभी तो जरूरत नहीं है अब यह तो मैं नहीं कह सकता है सरकार का अपना मत है मगर रोड तो अभी जरूरत नहीं थी इंटर यॉकिंग बनी भी थी मगर आप सरकार ही बता सकती है क्यों बन क्यूं रही है